सुप्रभात MP, मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। रुक करेंगे आज की तमाम बड़ी खबरों का और सबसे पहले Bhopal का जिक्र कर लेते हैं। BJP की तरफ से आज का दिन बहुत बड़ा होने जा रहा है क्योंकि jan ashirwad yatra का आगाज आज मध्य प्रदेश में होगा। विंध्य के चित्रकूट से jan ashirwad yatra का आगाज, कामतानाथ जी का आशीर्वाद लेकर इस यात्रा का आगाज करने वाले हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda यात्रा का शुभारंभ करने के लिए पहुंच रहे हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान कार्यक्रम में शामिल होंगे। BJP 5 स्थानों से जन आशीर्वाद निकाल रही है। jan ashirwad yatra जिसके तहत विंध्य, महाकौशल, मालवा, ग्वालियर-चंबल और बुंदेलखंड, इन तमाम क्षेत्रों को साधने की कोशिश हो रही है। JP Nadda, Amit Shah, Rajnath Singh और Nitin Gadkari, ये 4 केंद्रीय नेता जो कि इस यात्रा का शुभारंभ करने वाले हैं। अलग-अलग जगहों से होकर यात्रा गुजरेगी। जनता का आशीर्वाद लेना मकसद। साथ ही साथ बड़ी जानकारी ये भी कि कोशिश ये की जाएगी कि जमीनी स्तर पर जब केंद्रीय नेता उतरें तब मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आशीर्वाद जनता का उनको मिल सके। भरपूर समर्थन के साथ मध्य प्रदेश में एक बार फिर से BJP की सरकार बनाने का जो दावा किया जा रहा है, उस दावे में और ज्यादा बल मिल सके, ये कोशिश लगातार की जा रही है। आज से BJP की jan ashirwad yatra, जिसका रोड मैप पिछले कई बैठकों में तैयार हुआ है, बहुत बड़ा मंथन चला, काफी चिंतन हुआ, कौन-कौन से क्षेत्रों को साधना है इस पर भी रोड मैप तैयार हुआ और आज वो दिन आ चुका है जब BJP की तरफ से jan ashirwad yatra निकाली जाएगी। 5 महत्वपूर्ण क्षेत्रों को साधने की कवायद आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर बेहद ही महत्वपूर्ण। सहयोगी शुभांगी मिश्रा हमारे साथ जुड़ रही हैं, उनका भी हम रुख कर लेते हैं। शुभांगी, क्या कुछ रणनीति BJP की तरफ से स्पष्ट की गई अभी तक, आज क्या कुछ होना है मध्य प्रदेश में?
अवंतिका, मैं आपको बताना चाहूंगी कि जिस तरह से भाजपा लगातार चुनावी तैयारियों में जुटी हुई है, आज भाजपा की ओर से प्रदेश की पहली jan ashirwad yatra निकाली जाएगी। चित्रकूट के मझगवां से आज इस यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे JP Nadda. आपको ये भी बता दें कि इससे पहले केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah इस यात्रा को हरी झंडी दिखाने वाले थे, लेकिन किसी कारणों के चलते, कुछ ऐसे कारण थे जिसके चलते वो इस यात्रा को हरी झंडी नहीं दिखा पाएंगे। इसके चलते राष्ट्रीय अध्यक्ष को इस जिम्मेदारी सौंपी गई है। साथ ही साथ जैसा आप जिक्र कर रही थी कि लगातार BJP ने कई मुद्दों को साधने का प्रयास किया, मंथन का दौर जारी था, जिसके बाद पांच ऐसे जिलों को चुना गया जहां से लगभग पांच मुख्य संभाग मध्य प्रदेश के उनको साधने का प्रयास BJP की ओर से किया जाएगा। पिछले चुनाव की अगर बात करें तो खुद सीएम शिवराज सिंह चौहान जगह जगह पहुंचे थे और अकेले ही jan ashirwad yatra को लेकर वो आगे बढ़े थे, लेकिन इस बार अलग अलग मंत्रियों को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है। कुल मिलाकर यह कहा जाए कि BJP एक भव्य स्तर पर jan ashirwad yatra निकालकर जनता का आशीर्वाद मांगेगी, साथ ही साथ उन योजनाओं के बारे में भी जनता को बताएगी जिससे कहीं ना कहीं चुनावी बढ़त BJP को मिल सकती है। और इसके अलावा आप ये भी देखिए, लगातार हमने ये भी देखा है कि BJP की ओर से जिस तरह की जनसभाएं हो रही हैं, जिस तरह से दिग्गज नेता मध्य प्रदेश आ रहे हैं, कुल मिलाकर BJP कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। जन आशीर्वाद के माध्यम से, इस यात्रा के माध्यम से BJP कोशिश करेगी कि केंद्रीय और राज्य सरकार ने जिन योजनाओं को जनता के लिए शुरू किया है और इन योजनाओं के जरिए किस तरह से वो अलग अलग वर्ग को साध रही है, यात्रा के जरिए सभी नेताओं को यही जिम्मेदारी सौंपी गई है कि आप जगह जगह जाइए, जनता को बताइए कि इस सरकार ने आपके लिए क्या किया है।
हम्म।
तो कुल मिलाकर यह कहा जाए कि ये यात्रा 19 दिनों तक चलेगी और जिसमें यह भी बताया जा रहा है कि 12 जिलों की 48 विधानसभाओं को साधने का प्रयास किया जाएगा। तो आज चित्रकूट से इस यात्रा की शुरुआत होगी।
जी।
प्रदेश में पांच ऐसे जिले चुने गए हैं जहां से इस यात्रा को शुरू किया जाएगा और एक स्थान पर इसका समापन भी होगा। जी अवंतिका।
बिल्कुल, ये तमाम सियासी समीकरण। शुभांगी, महत्वपूर्ण बात यह भी जिसका हम लगातार जिक्र भी कर रहे हैं कि बहुत लंबा मंथन चला है, जमीनी स्तर पर रोड मैप तैयार किया गया है। ये भी हम देख रहे हैं कि उन क्षेत्रों से लगातार इस यात्रा को लेकर फोकस बढ़ता जा रहा था जहां पर बीते दिनों पार्टी की रिपोर्ट ठीक ठाक नहीं आई है। ये कह सकते हैं कि सीधे जब केंद्रीय नेता यहां पर पहुंचते हैं तो आगामी चुनाव में भी कहीं ना कहीं सहारा मिल सकता है। शुभांगी?
बिल्कुल सही कहा अवंतिका। देखिए, जिस तरह से हमने ये भी देखा कि जब उम्मीदवारों की पहली सूची जारी हुई थी तो ठीक उन्हीं विधानसभाओं को चिन्हित करके उम्मीदवारों को उतारा गया था जहां पर पिछले बार हार का सामना BJP ने किया था। और jan ashirwad yatra का माध्यम एक एक ये ऐसा माध्यम है जिसके जरिए वो उन्हीं विधानसभाओं को चिन्हित कर उन्हीं विधानसभाओं में जाकर जनता का आशीर्वाद मांगने का प्रयास करेगी जहां पर हार का सामना करना पड़ा था। चित्रकूट की अगर हम बात करें, पांच ऐसे जिले चुने गए हैं जहां से इस यात्रा की शुरुआत की जाएगी। तो कुल मिलाकर यह कहा जाए कि BJP सबसे पहले फोकस उन जगहों पर ही बना रही, उन सीटों पर ही बना रही है जहां पर उसने हार का सामना किया था या वहां पर जहां पर उसको कड़ी चुनौती कांग्रेस की ओर से मिली थी। दूसरी ओर आप देख ही रही हैं कि कांग्रेस लगातार का, काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस में नजर आ रही है और कांग्रेस की भी यही मंशा है कि जो सीटें उसके खाते में है वो BJP उससे ना छीने।
हम्म।
तो देखना होगा कि इस jan ashirwad yatra के माध्यम से BJP कितनी सीटों को साध पाती है और उन क्षेत्रों में खास करके बढ़त बना पाती है या नहीं जहां पर उसने हार का सामना किया था।
ठीक है, ठीक है, चलिए देखने वाली बात आगे क्या कुछ होता है। बहुत शुक्रिया आपका शुभांगी जानकारी साझा करने के लिए। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे Gwalior जिले की। डेंगू का कहर लगातार बरकरार। यहां पर शनिवार को डेंगू के 14 मरीज मिले थे। जयराम और जिला अस्पताल की अगर संयुक्त रूप से बात करें तो 80 सैंपल्स की जांच हुई। Gwalior जिले के 6 और अन्य जिलों में 8 मरीज मिले। जिले में डेंगू का आंकड़ा बढ़कर अब पिचासी हो चुका है। स्थिति लगातार Gwalior में डेंगू की डरा देने वाली। एक तरफ छत्तीसगढ़ के कुछ क्षेत्रों को लेकर जब डेंगू की जानकारी सामने आ रही थी वहां पर भी इस तरह के उपाय किए गए। Gwalior नगर निगम की तरफ से भी इसी तरह की कवायदें, लेकिन इसके बावजूद अभी तक कोई खासा असर नजर नहीं आता है। अभी भी चौदह मरीज निकलकर सामने आए हैं। बीते शनिवार की हम बात करें, जयरोग और जिला अस्पताल जहां पर कई सारे मरीजों का इलाज भी चल रहा है। अस्सी सैंपल्स की जांच हुई। Gwalior जिले के छह और अन्य जिलों के आठ मरीज जो कि इस संख्या में शामिल हैं। डेंगू का आंकड़ा इस सीजन में पिचासी हो चुका है बढ़कर। तो लगातार सावधानी बरतने की अपील निगम की तरफ से की जा रही है। कोशिश ये भी की जा रही है कि इन सावधानियों पर असर भी हो।
सहयोगी सुशील कौशिक Gwalior से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं, उनका रुख कर लेते हैं। सुशील, क्या स्थिति है फिलहाल जमीनी स्तर पर, रोकथाम के क्या कुछ उपाय?
आ, बिल्कुल देखिए, ग्वालियर-चंबल अंचल में डेंगू का जो आंकड़ा है लगातार बढ़ता जा रहा है। कल जो डेंगू के सैंपल लिए गए थे उनमें चौदह मरीजों को डेंगू की पुष्टि हुई है, इनमें छः Gwalior जिले के रहने वाले हैं, बल्कि आठ जो अन्य मरीज हैं वो अन्य इलाकों के रहने वाले हैं। डेंगू की Gwalior शहर की ही बात करें तो पचासी मरीज हो चुके हैं अभी तक डेंगू पीड़ित। और जहां तक इंतजाम की बात करें तो चूंकि गर्मी का मौसम लगातार बढ़ रहा है बारिश ना होने की वजह से, इसके अलावा जल जमाव, जल भराव और गंदगी के चलते जो डेंगू है वो तेज़ी से पैर पसार रहा है। और यही वजह है कि नगर निगम, स्वास्थ्य विभाग और अन्य जो टीमें हैं वो लगातार इस डेंगू से निपटने के लिए तैयारियों में जुटी हुई है। नगर निगम की बात करें तो शहर में फोगिंग अलग-अलग इलाकों में शुरू हो चुकी है। इसके अलावा जल भराव या गंदगी वाले इलाके वहाँ पर भी नगर निगम साफ सफाई का काम कर रही है। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग जो है, स्वास्थ्य विभाग लगातार ऐसे मरीज जो बुखार से या वायरल से पीड़ित है, ठंड लगने के शिकार हैं, उनको लगातार जो है सैंपलिंग करके डेंगू की जांच की जा रही है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं अब स्वास्थ्य विभाग और नगर निगम सहित अन्य जो प्रशासनिक टीमें हैं वो अपनी कवायद में लगी है। साथ ही एडवाइजरी भी जारी की है कि लोग भी सुरक्षित रहें, जल भराव ना होने दे, इसके अलावा लार्वा ना पनपने दे अपने घरों में।
हम्म
साथ ही ये भी ताकीद की गई है कि अगर किसी तरह की परेशानी होती है, बुखार उखार आता है तो ज़रूर डेंगू का टेस्ट कराएं ताकि समय पर इलाज होने से किसी तरह की परेशानियां उनको रोका जा सके। लेकिन अभी जो स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि मौसम और जो परिस्थितियां हैं उनके मुताबिक डेंगू का जो दायरा है इस साल लगातार अभी बढ़ेगा और अगर बारिश अच्छी होती है आने वाले समय में तो इस पर अंकुश लगेगा, अन्यथा गर्मी के चलते डेंगू का प्रकोप दिन ब दिन बढ़ता ही जाएगा। लोगों को भी इससे सचेत रहने की जो सलाह दी है स्वास्थ्य विभाग ने और प्रशासन ने।
चलिए, उम्मीद यही है कि सुशील इन गाइडलाइंस का असर भी जमीनी स्तर पर देखने को मिले। बहुत शुक्रिया आपका फिलहाल जानकारी साझा करने के लिए। खंडवा से अगली बड़ी जानकारी, जहां कई मांगों को लेकर सैकड़ों किसानों ने कलेक्ट्रेट का घेराव किया, कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। किसानों ने जिले को सूखाग्रस्त घोषित करने और बिजली सप्लाई दुरुस्त करने, नहर से पानी छोड़े जाने, प्याज की रुकी हुई राशि देने की अपील की है। आपको ये भी बताएं कि जिले में कम बारिश से किसानों की फसलें लगातार खराब हो रही हैं और इसीलिए चिंता लगातार बढ़ती हुई।
पिछले कई दिनों से जब से हमने बीज बोया है तब से पानी नहीं गिरा है। पानी गिरा है तो वो भी बूंद बूंद गिरा है, खेत से बाहर ही नहीं निकला। ऐसे में अभी और एक कम से कम एक से डेढ़ महीने से बारिश नहीं हुई है। इससे हमारी सोयाबीन, कपास, मिर्ची, प्याज जो भी फसलें सभी जल गई है। अभी आप खेतों में देखो तो आपको खेत में कहीं नहीं दिखेगा और किसान बहुत परेशान है। आज हम सरकार को जगाने आए हैं, प्रशासन को जगाने और चेतावनी देने आए हैं कि जिले को जल्द से जल्द सूखा घोषित करे।
देख रहे हैं कि फसलों की स्थितियां क्या है। सोयाबीन की फसल पूर्ण रूप से खराब हो गई है, इसलिए हम शासन से यही मांग करते हैं कि बिना देरी किए खंडवा जिले को सूखा घोषित करे और जो किसानों का।
बिंदु जो सूखा घोषित करने के संबंध में, चूंकि इसमें राज्य सरकार को कार्रवाई करना है, तो जो इनका ज्ञापन है उसको हम राज्य सरकार को, माननीय मुख्यमंत्री जी को प्रेषित कर देंगे। बाकी बिंदुओं के संबंध में जिले स्तर से कार्रवाई करना है, उसमें जो भी संबंधित अधिकारियों से शासन के निर्देशों के परिपालन में उनसे चर्चा की जाकर जो भी उचित कार्रवाई होगी, किसानों के हित में कार्रवाई होगी, वो की जाएगी।
इधर रतलाम में सोयाबीन की फसलें बर्बाद होने के कगार पर पहुँच गई हैं। बारिश नहीं हो रही है और इसी के चलते सोयाबीन की फसलों की ग्रोथ काफी रुक गई है। किसान परेशान नजर आते हैं। सोयाबीन की फसलों को अंतिम दिनों में सिंचाई की अधिक आवश्यकता होती है। 25 दिनों से बारिश नहीं हुई है और सोयाबीन की फसलें 100% खराब हो चुकी हैं। जिन खेतों में मिट्टी की मात्रा ज्यादा है वहां 50% फसलें जीवित हैं। और अगली खबर हरदा से है, जहां अल्प बारिश के चलते सूखे की स्थिति बन चुकी है। यहां पर पूजा पाठ का सिलसिला भी शुरू हो चुका है और खुद प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल यहां पर पहुँचे। इंद्रदेव से वर्षा की प्रार्थना की है। गुप्तेश्वर मंदिर पहुंचकर भगवान शिव का पारजन्य जलाभिषेक और साथ ही साथ कमल पटेल ने आदित्य एल वन के सफल प्रक्षेपण पर भी शुभकामनाएँ दी हैं। सरकार संकट के समय में किसानों के साथ खड़ी, आश्वासन भी दिया है।
हरदा सहित संपूर्ण प्रदेश में इंद्र देवता की कृपा हो, बारिश हो, ताकि हमारे किसानों की खरीफ की सोयाबीन की फसल और बाकी फसल भी बच सके, धान, और इसलिए अच्छी वर्षा करे इंद्र देवता, इसलिए हमने पर्जन्य अभिषेक किया है गुप्तेश्वर भगवान पे।
और देवास के सिल्वर कॉलोनी और शहर काजी साथ ही साथ अन्य लोगों के साथ हुए विवाद के मामले को लेकर औद्योगिक थाना पुलिस ने काजी पर धारा 307, 25 आर्म्स एक्ट, एट्रोसिटी एक्ट की धाराएँ बढ़ा दी हैं। देवास एसपी संपत उपाध्याय ने बताया कि सीसीटीवी के आधार पर 307 की धारा बढ़ाई गई है। वीडियो में हथियार दिखाई दे रहे हैं और उसके बाद आर्म्स एक्ट की धारा बढ़ाई गई। आपको बताएँ कि दो दिन पहले विवाद हुआ, मामला गर्माता जा रहा है। शहर काजी अबुल कलाम का सोशल मीडिया पर वीडियो लगातार वायरल हो रहा है। सीसीटीवी में शहर काजी रिवॉल्वर लेकर युवक के पीछे भागते नजर आए।
थाना ये क्षेत्र में एक प्रकरण चल रहा था जिसके जाँच की जा रही थी थाने पर। उसमें कुछ नए <clears throat> सबूत मिले हैं, एक वीडियो फुटेज वगैरह मिला है और कुछ थोड़े अन्य गवाहों के बयान भी हुए हैं। तो उन जो भी तथ्य आए हैं, सबूत और बयान, उनके आधार पर उस प्रकरण में धारा 307 का इजाफा किया गया है।
इधर सतना में एक झोलाछाप डॉक्टर पर महिला की जान लेने का आरोप लग रहा है। मामला जिला अस्पताल के पास का मेडिकल स्टोर में चल रहे अवैध क्लिनिक की एक महिला डॉक्टर पर गलत इंजेक्शन देने का आरोपी है। आरोपी है कि बुखार से पीड़ित महिला को डॉक्टर ने गलत इंजेक्शन लगाया, इसके बाद उसकी जान चली गई। मौत होने के बाद परिजनों ने हंगामा किया और हंगामे की खबर मिलती पुलिस मौके पर पहुँची। मामला दर्ज कर जाँच शुरू की गई है।
यहाँ बोल तो रहे बोले हैं उनके हस्बैंड से मैंने बात की तो बोले कि वो इंजेक्शन लगाए हैं तो उतनी समय से उनका मन वो हुआ है। मतलब ऊपर नीचे शायद उमड़ाया है, थोड़ा सा मचलाहट हुई है तो बोली कि उल्टी लग रही है। फिर इस इन्होंने मेडिकल वाले ने उनको दवाई दी वो अंदर से परमिशन लेने के बाद फिर इसके बाद फिर वो बोली ही नहीं इसके बाद में।
अब हुई है तो, तो हंगामा करेंगे ही पर हमने ऐसा कुछ तो किया नहीं है। वो आई थी फीवर को दो तीन लोग पकड़ के लाए थे अच्छी तेज़ फीवर था उसको। बहुत ही तेज़ फीवर था उसको है ना एक सौ एक डिग्री बुखार था उसे। है ना हमने कालपोल टैबलेट जो जनरल खिलाया जाता है बुखार में वो खिलाया था कालपोल टैबलेट। उसके बाद उसकी फीवर हो गया नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव हो गया। हमने नारियल पानी भी उसको पिलवाया। एक नारियल पानी पी है उसके बाद उसकी बुखार जब थोड़ा कम हुई है तो हमने डाइक्लो और एसी लगाया है।
इनके पति हैं रामकिशोर विश्वकर्मा जी। इन्होंने रिपोर्ट दी है कि इनकी पत्नी राजाबाई विश्वकर्मा की तबीयत खराब थी। इनको इलाज के लिए ये यहाँ लेकर के आए थे। इलाज के दौरान उनका कहना है कि गलत इंजेक्शन दे देने से उनकी मृत्यु हो गई है और उनका ये भी आरोप है कि इनके पास लाइसेंस वगैरह नहीं है। पुलिस ने उनकी रिपोर्ट लिख करके, कायम करके और पंचनामा के लिए पीएम के लिए बॉडी रवाना कर दी है और मर्ग की जांच के उपरांत इसमें जिसकी भी गलती पाई जाएगी उसके ऊपर हम वैधानिक कानूनी कार्रवाई सुनिश्चित कराएंगे।
और अब रतलाम से अगली बड़ी खबर, जहां दो सगे भाइयों की शिप्रा नदी में डूबने से जान चली गई है। एक 12 साल की बालिका को डूबने से बचाने के दौरान दोनों की जान चली गई। इन दोनों ने बच्ची को बचा लिया, लेकिन गहरे पानी से खुद की जान नहीं बचा पाए। हादसा दतिया खेड़ी आश्रम के पास हुआ है। मृतक की पहचान 40 वर्षीय राधेश्याम और 38 वर्षीय दुर्गा शंकर शर्मा के रूप में हुई है। एसडीएम आलोट सुनील जायसवाल भी मौके पर मौजूद थे। आलोट थाना पुलिस जांच कर रही है। चांद के बाद अब सूरज की बारी है। नरसिंहपुर की रहने वाली आर्या जैन ने श्रीहरिकोटा में आदित्य एल वन की लाइव लॉन्चिंग देखी। आपको बताएं कि आर्या बेंगलुरु के एक निजी कॉलेज में एरोस्पेस की छात्रा हैं। उन्होंने कॉलेज की तारीफ करते हुए लॉन्चिंग देखने के लिए भेजा गया और उसके बाद Bhopal की रहने वाली उनकी साथी वाणी वर्मा भी उनके साथ पहुंची। दोनों के चेहरे पर उत्साह काफी साफ तौर पर देखा जा सकता था। लॉन्चिंग के इस पल को उन्होंने जोरदार तरीके से मनाया भी। हाथों में तिरंगा लेकर जोर शोर से लहराया। आर्या के माता पिता का कहना है आर्या को वहां देखकर अच्छा लग रहा है। उनकी भी इच्छा है कि 2030 तक इसरो से जुड़कर वो भी अपना योगदान दे सकें, देश का नाम रोशन कर सकें। अगली खबर मंडला जिले से है। यहाँ एक बेकाबू ट्रक स्कूली बच्चों से टकराते हुए सीधे दुकान में जा घुसा। इसका सीसीटीवी फुटेज सामने आया। तस्वीरें आप देखिए, साफ साफ दिखाई देता है। ये ट्रक पहले स्कूली बच्चों को अपनी चपेट में लेता है, उसके बाद साइकिल और मोटरसाइकिल को चपेट में लेता है। घबराए बच्चे सड़क पर तितर बितर हो जाते हैं और ट्रक एक दुकान में जा घुसता है। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। हादसे में चार बच्चों को चोटें आई हैं, अस्पताल में इलाजरत हैं।
तो ये सीसीटीवी फुटेज हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। चार बच्चे घायल हुए हैं। इस इलाके में भी अफरा तफरी मच गई इस हादसे के बाद से और सीधे ये ट्रक दुकान में जा घुसा। आपके पसंदीदा न्यूज चैनल पर जन्माष्टमी के अवसर पर नटखट कान्हा कॉन्टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है। इसमें आप अपने 12 साल के बच्चे को कान्हा के रूप में सजाकर उनकी तस्वीर साझा कर सकते हैं। चुनी गई तस्वीरों को आकर्षक इनाम जीतने का मौका भी मिलेगा। नन्हे कान्हा की तस्वीर आप nine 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 zero eight nine eight nine one eight पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो नटखट कान्हा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें और आपको इनाम जीतने का भी मौका मिलेगा। साथ ही साथ अपने नन्हे कान्हा की तस्वीर आप news18 पर भी देख पाएंगे। और अब देखिए 25 सेकंड में खबर। MP में आज से।